Student, please subscribe my channel and push bell icon by this give respect to your Jai sir. Hello my dear student and friend, आज मैं आपके सामने ऐसा धमाकेदार वीडियो लाया हूं जिसमें chemistry को ऐसा पढ़ाया गया है जैसे शायद आज तक किसी ने नहीं पढ़ाया होगा। तो इसे देखने के लिए वीडियो को पूरा देखें, पूरी chemistry जुगाड़ से। यहाँ आप देखेंगे reaction on the basis of heat change, मतलब ऐसे रिएक्शंस जिसमें हीट में बदलाव होता है उसके आधार पर रिएक्शन। तो उसके आधार पर रिएक्शन, हीट में बदलाव के आधार पर रिएक्शन, exothermic reaction और endothermic reaction, दो तरह के रिएक्शंस होते हैं। इक्सो माने बाहर निकलना, थर्म मीन्स हीट, ये हीट बाहर निकलने वाला रिएक्शन है। इंडो माने अंदर, थर्म मीन्स हीट, ऐसे रिएक्शन जिसमें हीट अंदर देनी पड़ती है उसको, तो endothermic reaction. ओके, तो यहां पर आप देखेंगे exothermic reaction और endothermic reaction, हीट देने वाला रिएक्शन और हीट लेने वाला रिएक्शन। Exothermic reaction की क्या डेफिनेशन बन रही है? The reaction in which heat is evolved. Okay, यहां पर क्या बन रही है definition? The reactions in which heat is absorbed, मतलब ऐसा रिएक्शन जहां हीट निकलती है उसे exothermic reaction, ऐसा रिएक्शन जहां हीट देनी पड़ती है मीन्स वो हीट लिए बगैर नहीं हो पाएगा, उसे endothermic reaction बोलते हैं। ओके, इनकी पहचान कैसे करते हैं? जैसे आपने कोई रिएक्टेंट लिया तो जो प्रोडक्ट तैयार हो उसके साथ हीट निकले तो ये exothermic reaction, और दूसरे साइड में आप रिएक्टेंट लें और उसे हीट दें तब प्रोडक्ट बने। ओके, तो इसे endothermic reaction बोलेंगे। यहां पर आप देखिए इसकी पहचान कैसे करते हैं exothermic और endothermic की। इसकी पहचान ऐसे करते हैं कि जो प्रोडक्ट होगा उसके साथ में प्लस में हीट लिखी होगी तो exothermic reaction, और यहां पर जो रिएक्टेंट होगा उसके साथ प्लस में हीट लिखी होगी तो endothermic reaction. लेकिन एक खास बात है, वो क्या? वो ये कोई भी रिएक्शन में हमेशा जो हीट होती है, जो एनर्जी होती है, हमेशा इस साइड में, प्रोडक्ट के साइड में ही लिखी जाती है। तो यहां पर आप देखेंगे कि जो हीट है प्लस हीट लिखी हुई है प्रोडक्ट के साथ, मतलब ये exothermic reaction है। तो वही जो यहां पर आप देखेंगे कि हीट रिएक्टेंट के साथ लिखी हुई है जो endothermic reaction है, लेकिन हीट को चूंकि राइट साइड में लिखते हैं, इधर प्रोडक्ट के साइड में लिखते हैं, तो इधर की हीट जो प्लस में है जब प्रोडक्ट के साइड में जाएगी तो माइनस में हो जाएगी, इसीलिए रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के साथ में हीट माइनस में अगर हो तो आप कह दीजिएगा इंडोथर्मिक रिएक्शन है, और प्रोडक्ट के साथ में हीट प्लस में हो तो exothermic reaction है। ओके, इनके एग्जाम्पल्स की बात करें तो कंबशन रिएक्शन या बर्निंग रिएक्शन, जो भी आप जलाते हो, जैसे पेपर बर्न हो रहा है तो पेपर के जलने से हीट मिलती है, तो पेपर के जलने से हीट मिलती है, कंबशन रिएक्शन। कंबशन रिएक्शन माने कंबशन माने दहन, दहन माने जलना, बर्निंग मीन जलना। तो ये बर्निंग रिएक्शन या कंबशन रिएक्शन एक exothermic reaction का एग्जाम्पल है। आप जानते हो कोई भी चीज जलती है तो धुआं, पानी, हीट, लाइट। एक अंधेरे में पेपर को जलाइए, कागज को जलाइए, तो जब आप अंधेरे में एक कागज को जलाएंगे तो वहां पर लाइट आएगी, उजाला हो जाएगा। तो वो लाइट, थोड़ी सी पेपर से गर्मी तो वो हीट, हीट लाइट, थोड़ा सा धुआं तो वो धुआं कार्बन डाइऑक्साइड। ओके, उसके साथ अगर नमी निकलेगी तो एच टू ओ वाटर। तो इस तरह से धुआं, पानी, हीट, लाइट, धुआं, पानी, हीट, लाइट, ये exothermic reaction में, कंबशन में आप देखेंगे। एक एग्जाम्पल लीजिए, हाइड्रोजन गैस बहुत तेज जलती है, बहुत ज्वलनशील है ये, इसीलिए इसको एक जगह से दूसरे जगह पर नहीं ले जाते हैं क्योंकि ये तुरंत इसमें फायर लग जाता है। तो इस हाइड्रोजन गैस को ये जो है रॉकेट में, ये जो है जो आप देखते होंगे साइंटिस्ट लोग जाते हैं रिसर्च करने के लिए, ये रॉकेट में हाइड्रोजन फ्यूल का इस्तेमाल करते हैं। तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ बर्न करता है बहुत तेजी से और निकलेगा क्या, वाटर। फ्यूचर में इसी एनर्जी से हो सकता है आगे गाड़ियां भी चलाई जाएं। तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन मिलकर के वाटर बनाते हैं। यहाँ सबकी स्टेट, ये दोनों गैसियस स्टेट में है और वाटर लिक्विड स्टेट में है, और यहाँ पर हीट बन रही है, इसके हाइड्रोजन के जलने से हीट निकल रही है, तो इसलिए ये exothermic reaction है। यहाँ पर बात करें तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन और endothermic reaction. डिकम्पोज माने टूटना, किसी चीज का टूटना, तो तोड़ेंगे कब, टूटेगा कब, जब उसे हीट देंगे। तो ऐसे ये कैल्शियम कार्बोनेट है, लाइमस्टोन भी बोलते हैं, तो जिसको हीट किया गया तो कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड, नाइन्थ में इस रिएक्शन को आपने पढ़ा होगा इस तरह से। तो कैल्शियम कार्बोनेट को हीट करके तोड़ दिया गया कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में। कैल्शियम ऑक्साइड को क्विक लाइम बोलते हैं। तो यहाँ पर ये कैल्शियम कार्बोनेट संगमरमर पत्थर का फार्मूला, लाइमस्टोन जिसे बोलते हैं, ये सॉलिड स्टेट में है, हीट करके डिकम्पोज कर दिया गया, तोड़ दिया गया और कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड मिला। ये आपका क्या है, ये क्विक लाइम है। ओके, दूसरा एग्जाम्पल आप लीजिए, दूसरा एग्जाम्पल यहां समझिए, दूसरे एग्जाम्पल में मेथेन गैस, आप जानते हो मेथेन गैस बर्न होती है बहुत ही तेजी से, मेथेन गैस बर्न होगी, जो गैस है ऑक्सीजन के साथ ये बर्न हो रही है, तो जब ये जलेगी तो क्या बनेगा, धुआं, पानी, हीट, लाइट। तो ये धुआं कार्बन डाइऑक्साइड, पानी वाटर, हीट, समझ ही रहे हो, एनर्जी और लाइट, उजाला। तो इस तरह से मेथेन ऑक्सीजन के साथ बर्न होकर के धुआं, पानी, heat, light, carbon dioxide, water. ये वाटर कहाँ से आया, ये भाप बन के वाटर देखो गैसियस स्टेट में है, मेथेन जब जल रही तो ये भाप बन के वाटर निकल रहा है। अभी आपने हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के साथ वाटर बनाया, अब आप देखेंगे वाटर का अगर इलेक्ट्रिसिटी से तोड़ा जाए, इसका इलेक्ट्रोलिसिस किया जाए तो वाटर फिर से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दे देता है, ठीक है। तो यहाँ चूंकि डिकम्पोजिशन रिएक्शन हो रहा है तो इसलिए ये endothermic reaction है, ओके। यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी डिकम्पोजिशन हो रहा है, यहाँ पर हीट डिकम्पोजिशन हो रहा है, ओके। डिकम्पोजिशन रिएक्शन जो होते हैं, डिकम्पोज माने टूटना, टूटने वाले रिएक्शन मेनली तीन तरह से होते हैं, heat decomposition reaction, electricity decomposition reaction और सनलाइट। सनलाइट आप देखेंगे कि यहां पर सनलाइट फोटो डिकम्पोजिशन जिसको बोलते हैं, फोटो डिकम्पोजिशन। तो इस तरह से हीट डिकम्पोजिशन, इलेक्ट्रिसिटी डिकम्पोजिशन और फोटो डिकम्पोजिशन सनलाइट के प्रेजेंस में हो रहा है। तो इस तरह से ये एग्जाम्पल हो गए। बहुत ही मेन एग्जाम्पल मैं आपको बताने जा रहा हूँ, एग्जाम में पूछा जाता है कि क्या रेस्पिरेशन रिएक्शन exothermic reaction है, तो आप कहिए कि हाँ exothermic reaction है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे एनर्जी निकल रही है, ओके। आप देखिए यहाँ पर, <clears throat> यहाँ पर देखेंगे C six H twelve O six, ये ग्लूकोज हमारी सेल्स में जब आप खाना खाते हो, खाना जाके पचता है, पच करके उससे ग्लूकोज बनता है, ग्लूकोज सेल में पहुंचता है और नाक के थ्रू ये ऑक्सीजन सेल में पहुंचता है। ये दोनों सेल के अंदर ग्लूकोज ऑक्सीजन के साथ टूट करके कार्बन डाइऑक्साइड, ये जो नाक से निकल रही है, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आती है और वाटर वेपर बाहर आता है और एनर्जी बनती है। तो इस तरह से ग्लूकोज टूट करके एनर्जी देता है। तो ये रेस्पिरेशन रिएक्शन एक exothermic reaction है, ओके। यहाँ पर फोटोसिंथेसिस क्या है ये पूछा जाता है, फोटोसिंथेसिस क्या endothermic reaction है, तो हाँ, यहाँ पर देखेंगे कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और सनलाइट एनर्जी ये ले करके तब यहाँ पर ग्लूकोज बनता है और ऑक्सीजन बनता है। तो इस तरह से फोटोसिंथेसिस एक endothermic reaction है, ओके। तो उम्मीद करते हैं आपको ये क्लियर हो गया होगा, reaction on the basis of heat change, okay.
इन लास्ट डियर स्टूडेंट, आपने हमारा वीडियो देखा, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपको बताना चाहता हूं कि वीडियो बनाने में और आप तक पहुंचाने में बहुत मेहनत लगती है, इसलिए आपसे छोटा सा निवेदन है कि आप हमारे वीडियो को लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट प्रदान करें और बेल आइकन को दबा दें। ये बिल्कुल फ्री है, इसका आपको कोई पैसा भी नहीं देना पड़ेगा और ना ही इसमें आपका कोई नुकसान है, बल्कि फ़ायदा ही है, क्योंकि इससे आपको हमारी सारी लेटेस्ट वीडियो बिना सर्च किए मिलती रहेंगी। धन्यवाद।